आज मैं आपको एक ऐसी चीज के बारे में बता रही हूँ जिसको खा करके आप अपना वेट कम कर सकते हैं और ये बिल्कुल पॉसिबल है वेलकम टो स्थिनी कॉर्णर मैं हूँ अराधना अगर कभी भी आप जिम जाते हैं या पिर किसी डाइटेशियन से कंसल्ट करते हैं तो वो आपको डारेक्ली या इंडारेक्ली ओमेगा-3 याने की healthy fatty acid खाने की सला देता है अगर आप कोई medicine लेते हैं जो बहुत सारे advertisement आते हैं कि कोई capsule लेने से आपका weight lose होगा कोई syrup पीने से weight lose होगा तो उसमें कहीं न कहीं omega-3 जरूर होता है अगर मैं आपको सबसे आसान तरीके से समझाओं तो ये healthy fatty acid हमारे body का amino acid होता है जो हमारे शरीर के दूसरे parts के बीच संतुलन पैदा करने का काम करती है और जब हमारी body संतुलित रहेगी तो हमारा बजन वैसे ही कम होगा और ये सारे गुड़ होते हैं फ्लेक सीट्स यानि की अलसी के बीच में हर जगा इसे अलग-अलग नाम से जाना जाता है पर हिंदी में फ्लेक सीट्स को अलसी के बीच कहा जाता है फ्लेक सीट्स यानि की अलसी के बीच में भर पूर मात्रा में फाइवर्स होते हैं और ये हमारे डाजेस्ट्री सिस्टम यानि की हमारी पाचन क्रिया को डीटॉक्सी फाइड करने में बहुत मुदद करता है जिससे हमारे body में संत्वन बना रहता है और हमारा वेट कम होता है हम जो भी बाहर की चीजे खाते हैं जो मैदा अपने अंदर लेते जाते हैं वो ऐसा बिल्कुल नहीं है कि हम रात में खाये तो सूबे हम जब फ्रेश रूमे तो फ्लस आउट हो गया मैदा को digest होने में बहुत टाइम लगता है जो भी बाहर की चीजे खाते हैं उन सब को digest होने में बहुत टाइम लगता है और वो कही न कहीं हमारे आतों में जाकर के चिपकते जाता है जो की बीमारी का रूप लेता है और हमारा वजन बढ़ाते जाता है तो ये अलसी के बीच हमारे शरीड की सफाई करने में बहुत मदद करता है और जब हमारा शरीड साफ रहेगा तो हमारा बजन अपने आप कम होगा फ्लेक्सीड में प्रोटीन काफी अच्छा होता है जो सब के लिए बहुत ही हेलफूल है आप अपने बच्चों को भी खिला सकते हैं आप भी खा सकती है आप अपने घर के बड़ों को तो जरूर ही खिलाए और एक सबसे अच्छी बात इसमें यह है कि अगर आप यह अपने बच्चों को खिलाती है तो उनकी जो लर्निंग क्यापिसिटी होती है जो उनकी सीखने की घाल हमाराइब सी छमता होती है। वह भी आफी पीजी से बढ़ने लग जाती हैं। ये तो हो गया अलसी के फाइदे, अब इसको खाना कैसे है ? वैचे तो आप इसको सुबाव सकते हैं, दोपर में भी खा सकते हैं । पर इसको खाने का जो सबसे अच्छा टाइम है वो है रात को खाना खाने के बाद, क्योंकि हम जब नींद में जाते हैं, रात को सोने के 2-3 घंटे बाद हमारी बॉड़ी जो है, हमारी अंदर की रिपेरिंग शुरू करती है, जो भी दिन भर में टूट फूट हुआ रहता है हमारे बॉड़ी के अंदर, सेल्स वगएरा जो भी, वो सब हमारी रिपेरिंग शुरू होती है रात को सोने के 2-3 घंटे बाद, तो जो फ्लेक्सीड हैं ये जो अलसी के बीज हैं, ये उस रिपेरिंग को और फास्ट कर देता है, हमारे बॉड़ी में जो भी चीजे अब व बहुत ही है, आप इसको खा करके देखिए, आपके अगर बाल जड़ रहा है, तो भी जड़ने बहुत कम हो जाएंगे, आपके स्किन अच्छी हो जाएगी, आपको खुदी असर पता चलेगा, तो ये था मेरा आज का वीडियो, अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और सब्सक्राइब चरूर करिए